हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मेरा नाम है अब्दूल और आप देख रहें टॉक्विद अब्दूल यूट्यूब चैनल आपको मैं इस चैनल पर डेली जॉब अपडेट्स दे देता हूँ तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना नेक्स टार्गेट हमारा है पांच लाग सब्सक्राइबर जली सब्सक्राइब कर लो दोस्तों को शेर कर दो बताओ यार के जॉब अपडेट यहां पे मिल रही है और अब आज की वीडियो की बात करें तो वीकल कर दिया करो और टार्गेट में रखता हूं 3000 लाइक क्योंकि अपडेट्स बहुत ज्यादा आई थी अगर सबसे पहले हम freshers मतलब जो freshers है जो pass out होने वाले उनके लिए जो यहां पर vacancies है उसके बारे में बात करें तो यहां पर अन्ना university recruitment आई थी जो कि teaching पोस्ती बिटेक में अगर आपने किया हुआ है आप apply कर सकते हो freshers था 2020 वाले नहीं थे salary 25,000 और job location यहां पर चेन नहीं था last date 7 February है apply कर देना और उसके बाद SCI की तरफ से आई थी update जहां पर finally eligible है 50,000 जितनी salary है पूरा detail में इसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है वीडियो आप देख सकते हो और अगर आप पूरा पढ़ना चाते हो तो description में links भी दी हुई है उसके बाद CBI की तरफ से recruitment आई थी और CBI की तरफ से intensive की recruitment अब आप सोच रहोंगे यह update कहा है पता भी नहीं चला उन्हीं को पता चला होगा जो हमारे telegram channel में है क्योंकि यह update मुझे जहां तक पता है मैंने telegram channel में बता दी थी तो अभी तक आपने join नहीं किया है तो जली join कर लो free है कोई यहां पे आपको charge नहीं मांगा जाएगा description में link है process यहां पे दिख रही होगे आपको फटा फट से join कर लो ऐसे बहुत सारी updates हम telegram channel पर भी दे देते है उसके बाद ICAR N.A.A.R.M की तरफ से recruitment थी जहां पर भी बिटेक मांगा था 25,000 salary थी लेकिन vacancy कम थी apply कर सकते हो freshers थे final year वाल eligible नहीं थी और इसके location हैदराबाद था ICAR की तरफ से एक और N.A.H.E.P मतब ICAR के अंडर में N.A.H.E.P का था उसके अंदर junior engineer की भी vacancy थी परबन ही में था job location freshers apply कर सकते थे final year apply नहीं कर सकते थे और यहां पे 12 vacancy थी अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो भी मैंने पूरा बनाया हुआ है उसके बाद IRCON की तरफ से apprenticeship की update ही जिसकी आपने वेडियो परसो मतब दो दिन पहले ही मैंने बनायी थी आपने देखी होगी अच्छी थी 76 vacancies है diploma and degree वालों के लिए तो भाई वो भी बढ़िया है apprenticeship अगर आप करना चाहते हो उसके बाद CVPB China Valley Project की भी vacancy निकले थी लेकिन उसमें priority के conditions काफी ज्यादा थे तो मैं आपको सच्छेस करूँगा आप IRCON में जा सकते हो MHRD Nets पर register करके आप apply कर सकते हो अगर करना चाहो तो उसके बाद अगर हम बात करे तो भाई Reliance की तरफ से SMSL उसकी भी apprenticeship आई थी और यहां पर salary 12,000 पर month और 50 vacancies Reliance में थी अगर आपने वो नहीं देखा वो वीडियो भी बनाया हुआ है और वो भी update काफी बढ़ी है एक summary की तरह ये वीडियो में आपको सारी चीज़े पता चल जाती है तो भाई अच्छा है ना मुझे comment करके जरूर से बताना या फिर Sunday के लिए कुछ और सोच है आइडियास अपने हमेशा comment में दिया करो बले मैं comments के reply नहीं करता हूँ लेकिन सारे एक-एक comments में read करता हूँ आपको सच बता हूँ तो यह थो थी freshers के लिए जो भी अच्छी vacancies आई थी अब बात कर लेते है experience के लिए experience जो भी candidate से हमारे members है thank you so much channel को subscribe करने के लिए मैं आपको इतना support नहीं करता हूँ क्योंकि आप experience रो आपके लिए vacancies नहीं आता हूँ freshers इसमें apply कर सकते हैं लेकिन 24 vacancy को देखते हुए मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि freshers का selection होगा लेकिन 3 साल का experience अगर आपके पास है then you can apply मतब कि 0,0,1,2,3 मले भी एक साल दो साल का भी experience है try कर सकते हो उसके बाद BECIL की तरफ से recruitment है surveyor और programmer जहां पर आपको vacancy समझ आ गई होगी कि भाई computer engineer की है तो भी पिटे का कर डिप्लोमा किया हुआ है एक साल का experience अपलाई कर सकते हो salary 31,000 job location Noida है और यह सारी भी updates बता रहा हूँ ना आप सोचे रहोंगे fresher apply कर सकते है तो क्यों fresher में नहीं लिया क्योंकि यहाँ पर जब मुझे लगता है कि experience वालों को job लगने वाली है तो भी freshers को बता के क्या पाइदा है वो खामका अपनी fees waste करेंगे यहाँ पर fees होती है बहुत सारी vacancies में fees होती है क्योंकि यह government jobs है उसके बाद अगर बात करें DMRC की तरफ से 5 साल का experience मंगा है लेकिन salary भी बहुत तगड़ी है 1,20,000 से आपकी salary स्टार्ट होगी लेकिन 5 साल का experience भी सामने है अगर आप मेंसे कोई भी हमारा कोई senior member है जरूर से apply कर देना सर बहुत ही बढ़िया है अगर आप अभी job switch करना चाहते हो then go for this उसके बाद FAAI की तरफ से vacancy है जहाँ पर MSC, ME, Mtech apply कर सकते है 26 vacancies दे दो साल का experience मंगा हुआ है junior fellows in food and safety nutrition and senior fellows in food and safety, food safety and nutrition वह वाली vacancies है all over India में कहीं पर भी job लग सकती है और salary mention नहीं किया लेकिन आपको बताओ 50-60,000 से कम आपको नहीं मिलेगा FAAI है उसके बाद CMAT जहाँ पर director scientist B, scientific assistant, finance officer की requirement है जहाँ पर अगर आप समझते हो finance officer तो MBA in finance किया हुआ है you can apply लेकिन इसके अंदर 2 साल का experience मंगा हुआ है अच्छे vacancy है और यहाँ पर salary mention अगें नहीं की हुई है अब सबकी मैं last date में नहीं बता रहा हूँ लेकिन इतना समझ लो कि यह last date February के 20 के बाद या 10-15 के बाद खतम होने वाली है और आपको official notifications जो भी चाहिए जो भी applying link चाहिए वो description में मैं link provide करूँगा वहाँ पर पूरा blog English में लिखा हुआ है और उसके अंदर सारी चीज़े आपको मैं दे दूँगा उसके बाद EIL के तरब से है लेकिन उसके अंदर 4 साल का experience मांगा हुआ है salary 80,000 per month B BITEC executive grade 1, grade 2, executive grade 3 तीन यहाँ पर तीन अलग-अलग तरगी post है तो भई यह थी experience वालों के लिए vacancy, freshers के लिए भी बहुत आई experience के लिए भी बहुत आई मुझे comment करके आप आपको बताना है कि आप किसमे apply कर रहे हो आपने किसमे interest दिया हुआ हर हफते मुझे ऐसा नहीं लगता है कि मैंने कोई हफते में मतब कभी-कभी एक-दो वीडियो नहीं आती है बगी daily jobs आ रही है daily jobs आ रही है आप मुझे बताओ आप कितने efforts खुद की side से लगा रहे हो job पाने के लिए मुझे यह answer आप करके बताओ कि भई आप कितने efforts लगा रहे हो form fill up करना यह कोई efforts आपकी side से नहीं हुआ ना ही मेरी वीडियो को देखना है यह भी कोई efforts नहीं हुआ यह तो मैं information provide कर रहा हूँ description में link दे रहा हूँ आप apply कर रहे हो लेकिन आप यह job को पाने के लिए क्या मेहनद कर रहे हो मुझे comment करके बताओ आपने कुछ ऐसा किया आपने prepare किया खुद को improve किया last six months में आपके last three months के improvement के reports क्या है वो आप खुद अच्छे से जानते हो यह चीज़े अगर समझते हो दिन आपके job लगने के chances भी बढ़ जाते है यह सारी बात है आपको as a dost as a big brother आप जो भी समझो उस तरह से मैं आपको बताता हूँ अगर पसंद आये तो वीडियो को like कर देना और comment करके ज़रूर से बताना मिलते है next job update में वीडियो तो दी रहे कि टेली 6 बचे चैनल को subscribe कर देना और करवा देना दोस्तों को बता देना अभी तक इतना support करने के लिए thank you so much मिलते है next वीडियो में next job update में तब तक के लिए goodbye, take care